नमस्ते, मेरा नाम है मुकेश। आज अपन बात करेंगे डॉक्टर विशाल से कि क्या गाइनेकोमेस्टिया सर्जरी कराना ज़रूरी है और अगर नहीं करवाया तो क्या होगा। नमस्ते सर।
नमस्ते। आ, अच्छा सवाल है, तो मैं पहले ही जवाब दे देता हूँ समझाने की बजाय। गाइनेकोमास्टिया सर्जरी कराने की कोई ज़रूरत नहीं होती। अब समझो बात को। गाइनेकोमास्टिया अपने आप में बीमारी नहीं है, हालांकि ये किसी और बीमारी का लक्षण हो सकता है। गाइनेकोमास्टिया का मतलब होता है मर्दों में महिलाओं की तरह स्तन का डेवलपमेंट, ब्रेस्ट टिश्यू का बढ़ जाना, उनका चेस्ट दिखने में फीमेल्स का जैसा लगता है। प्यूबर्टी के टाइम पर जब थोड़ा बहुत हार्मोन्स में उतार चढ़ाव होता है तो कुछ बच्चों में ब्रेस्ट ग्लैंड ज़्यादा स्टिमुलेट हो जाते हैं, जो कि प्यूबर्टी के बाद भी बने रहते हैं। बहुत ही रेयर केसेस में थोड़ा थोड़ा बढ़ते भी हैं। कुछ रेयर केसेस में शरीर की कुछ बीमारियों में गाइनेकोमास्टिया हो जाता है, मतलब स्तन ग्रंथि की कोशिकाएं बढ़ने लगती हैं, वो ग्लैंड का डेवलपमेंट बढ़ जाता है। इनमें से किसी भी कारण में लेकिन बीमारी नहीं हो रही है। गाइनेकोमास्टिया खुद अपने आप में बीमारी में नहीं बदलता, ये दिखने में अच्छा नहीं लगता। तो अगर अपन मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से पूछे कि क्या गाइनेकोमास्टिया सर्जरी कराना आवश्यक है, तो नहीं है। अगर नहीं कराए तो क्या होगा? शरीर पे कोई दुष्प्रभाव नहीं पड़ेगा, कुछ नहीं होगा। इतना सा हो सकता है कि वक्त के साथ धीरे धीरे इसका साइज और बढ़ जाए, या वक्त के साथ जो त्वचा ढीली पड़ती है तो गाइनेकोमास्टिया ग्लैंड के वजन के कारण वो लटक जाए और चेस्ट की शेप जो है वो ठीक ना लगे। अगर कोई ये सोचता है कि ये अपने आप ठीक हो जाएगा तो देखो ये तो नहीं होने वाला। अगर हम गाइनेकोमास्टिया की सर्जरी नहीं करेंगे तो ऐसा नहीं है कि ये बीमारी नहीं है बाद में अपने आप ठीक हो जाएगी, अपने आप नहीं ठीक होने वाली। एक बार ग्लैंड्स बन गए तो बन गए। मेजॉरिटी लोग ये सोचकर गाइनेकोमास्टिया सर्जरी नहीं करवाते कि हम किसी बीमारी का समाधान करा रहे हैं, ये दिखने में अच्छा नहीं लगता। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज जो सोचने वाली है वो ये है कि मानसिक बीमारियों का क्या, मन की इच्छा का क्या। अगर किसी व्यक्ति को गाइनेकोमास्टिया दिखने में अच्छा नहीं लग रहा, बालक अगर उम्र में छोटा है और अभी वो इस चीज को नहीं समझता कि इसके साथ भी जिया जा सकता है, तो वो हमेशा मन में चुपता रहेगा, आत्मविश्वास को कम करता रहेगा। ये आगे जाके भविष्य में डिप्रेशन का रूप भी ले सकता है, यानी ये मनोवैज्ञानिक बीमारी पैदा कर सकता है।
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि अगर गाइनेकोमास्टिया है किसी बच्चे के तो उसको भविष्य में जाके कोई ना कोई मनोवैज्ञानिक बीमारी होगी, ऐसा नहीं है। कुछ बच्चों में ये संभावना है, लेकिन जितने भी लोगों को गाइनेकोमास्टिया है उनमें से मेजॉरिटी लोग उसको देखकर कॉन्फिडेंस तो नहीं महसूस करते। तो अगर किसी को अपना शेप इंप्रूव करना है, उसे दिखने में गाइनेकोमास्टिया नहीं अच्छा लगता, तो गाइनेकोमास्टिया सर्जरी उसके लिए एक बहुत ही अच्छा ट्रीटमेंट है। लेकिन अगर ये पूछा जाएगा कि क्या गाइनेकोमास्टिया करना अनिवार्य है, तो वो अनिवार्य नहीं है, क्योंकि बीमारी नहीं है। लेकिन अगर मन को कष्ट दे रहा है तो कर लेना चाहिए, बहुत आसानी से हमेशा के लिए प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है।
थैंक यू सर. जैसा सर ने बताया, डॉक्टर विशाल ने जैसा आप उनको बताया कि गाइनेकोमेस्टिया सर्जरी करवाना ज़रूरी नहीं है एक मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो, पर अगर आपको सेल्फ सेल्फ कॉन्फिडेंस है या फिर आगे जो भी अपनी लाइफ स्टाइल से कि अपन को मॉडलिंग करना है, जो भी होता है, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से आपको सर्जरी करवाना चाहिए। और इसके बारे में आपके पास में कोई भी सवाल हो तो सीधा हमारे नंबर पर संपर्क करें। Thank you.